हेलो किट्स वेलकम तू अवर पीएस क्लास। तोडेय वी लेर्न नमबर 2.3 क्लीन वाटर। क्लीन वाटर मिन्स क्या होता है। साफ पानी। वी मस्ट मेक शूर दाट अवर वाटर इस क्लीन एंड प्यूर। हमें हमेशा यह समझना चाहिए कि हम जो पानी पीते हैं वह हमेशा साफ और तियर वाटर चाहिए। वी मस्ट ट्रिंक ओनली क्लीन वाटर और हमें हमेशा साफ पानी ही पीना चाहिए। वाटर कैन बी पिउरिफाइड बाय बॉ самой लिग फिल्ट्रिंग। पानी को हमेशा बॉल करके या गरम करके पिना चाहिए या फिल्टर करके पिना चाहिए Nowadays, water is also purified using electronic water filter अभी क्या होता है? घर में हमारे आरो की मशिन देती है या कोई भी ऐसी electronic water filter रहते है जिससे पानी को purify किया जाता है साफ किया जाता है और पिने के लिए use होता है At home, water can be stored in clean vessels घर में साफ बरतन में हम पानी रखते हैं और clean pots या साफ सुत्रे pot में हम पानी रखते हैं These must be covered with a clean plate और a clean cloth हमें हमेशा उसको ढखकर रखना चाहिए plate से या कपड़े से ढखकर रखना चाहिए A clean glass must be used for removing water from a vessel जो clean glass रहता है ने साफ glass वो ही use करना चाहिए किसलिए water को बाहर निकान निकले For removing water from a vessel अगर हम घड़े में से पानी लेते हैं तो उसको भी निकालना चाहिए बराबर साफ सुप्रे clean glass से We make the water impure by bathing हम washing cloths याने हम क्या करते हैं? Water को impure करते हैं याने खराब करते हैं इसे bathing नहाते हैं, washing cloths याने कपड़े धोते हैं and throwing waste in the lakes and river और river में याने नदी में तालाबों में जो waste material है उसको फेकते हैं देखें यहाँ, इस picture में आपको दिखाई देगा, यहाँ पर क्या दिया है, bathing कर रहे है, washing cloths कर रहे है उसके वज़े से क्या हो रहा है, पानी जो है खराब हो रहा है जो waste material है वो भी यहाँ से आ रहा है, factor में से impure water leads to sickness disease, जो पानी खराब होता है, उससे क्या होता है, हमारी जो तबियत है, वो खराब हो जाती है we must not waste water, हमें कभी भी पानी को waste नहीं करना चाहिए use water only when it is needed, आपको तभी पानी का यूज करना चाहिए, जब आपको जरुर थो water used for washing, water किसके किसके लिए यूज करते हैं, washing vegetables, जो सबजिया है उसको धोने के लिए, और grains can be used for watering plants और जो पेड़ पोदे हैं, उनको पानी देने के लिए भी यहाँ use होता है